अस्सलाम तो वेलकम है आपका वेब डेवलपमेंट कोर्स की एक और नई वीडियो में। और आज हम CSS के पहले टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं Internal CSS External और Inline CSS. याद होगा मैंने आपको Introduction में इन तीनों के बारे में बताया था। तो आज इसको अपने वी एस कोड पे अप्लाई करते हैं और देखते हैं कि ये कैसी रिप्रेजेंट होती है। तो जल्दी से पहले एक न्यू फाइल बना लेते हैं जिसका नाम रखेंगे हम tut six dot H T M L और इसमें एक बॉयलर प्लेट लगा लेते हैं, ठीक है। और अपने टाइटल में लिख लेते हैं हम CSS Tutorial. अभी हमारा ऐसा कोई खास टॉपिक नहीं है तो हम सिंपल CSS Tutorial लिख लेते हैं। और अब बॉडी की बात करते हैं, ठीक है। मैं एक पैराग्राफ का टैग ले लेता हूँ रफली एग्जाम्पल के तौर पर, और इसमें एक रफली लॉरेम टेन के जरिए एक पैराग्राफ ले लेता हूँ, ठीक है। पहले मैं Inline CSS के बारे में बात करूँगा। मैं सिंपल एक स्टाइल लिखूँगा और स्टाइल के टैग के अंदर मैं CSS ऐड करता हूँ। सिम मैं पहले कलर ले लेता हूँ, एक सेकंड में कलर ले लिया और कलर मैं ले लेता हूँ एक्वा, और इधर भी इधर ही मैं बैकग्राउंड कलर भी दे देता हूँ सिंपल, और बैकग्राउंड कलर मैं दे देता हूँ जैसे के तौर पे डार्क ब्लू, और उसको सेव करके अपने ब्राउज़र पे देखता हूँ। तो ये देखें, इसने हमारे को बैकग्राउंड कलर दे दिया डार्क ब्लू, और इसका जो टेक्स्ट का कलर था वो हमारे को एक्वा दे दिया, सही है। ये हमारी Inline CSS हो गई, ठीक है। अब हम External Internal CSS के बारे में बात करते हैं। मैं हेड के अंदर ही एक स्टाइल का टैग लगाऊँ और स्टाइल के टैग के अंदर मैं पी लिखूँ, पैराग्राफ का टैग, मुझे इस पैराग्राफ के टैग पे CSS लगानी है तो मैं सिंपल पी लिखूँ और ब्रैकेट लगाऊँ और इधर मैं लिख दूँ कलर, और कलर ले लेता हूँ मैं दोबारा से इस दफ़ा इस दफ़ा मैं कलर उल्टा ले लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ डार्क, ठीक है, और बैकग्राउंड कलर लेता हूँ, एक सेकेंड, एक गलती हो गई, हाँ अब मैं बैकग्राउंड कलर ले लेता हूँ जैसे के तौर पे डार्क सियान, ठीक है, और उसको अपने ब्राउज़र पे देखता हूँ। लेकिन इसने मुझे रिप्रेजेंट नहीं करके दिया, ऐसा क्यों हुआ, जबकि हमने Internal CSS लगाई थी और बिल्कुल ठीक लगाई थी और सेव भी कर ली, मगर इसने रिप्रेजेंट नहीं किया, ऐसा क्यों हुआ? जब हमने CSS लगाई इस पैराग्राफ के टैग के ऊपर, इस पैराग्राफ के टैग पे हमने जब CSS लगाई तो इसने ये रीड रीड कर ली, मगर जब इसने रीड करने के बाद रिप्रेजेंट करने की बारी आई तो इसने Inline CSS भी हमने लगाई हुई थी पहले से, तो इसने CSS Inline हमारे को रिप्रेजेंट करके दी, क्योंकि जब सबसे पहले इसने इसको रीड किया, उसके बाद जब इसकी बारी आई लाइन सिक्सटीन नंबर पे, तो इसने इसको रीड करके रिप्रेजेंट दिया करके दिया, क्योंकि ये आखिरी CSS ऐड करी हुई थी हमने पैराग्राफ के टैग पे। अगर हम इसके बाद और दूसरी CSS ऐड करेंगे तो वो हमें दूसरी दफ़ा रिप्रेजेंट करके देगा, मगर सिक्सटीन नंबर लाइन पे लास्ट में ये ऐड लाइन ऐड थी CSS के लिए, तो उसने ये CSS हमारे को शो करके दी। अगर हम चाहते हैं कि हमारे को ये वाली CSS मिले तो या तो हम इस C S S inline C S S को हटा दें, क्यों या फिर हम पैराग्राफ चेंज कर लें या उसको आई डी क्लास देते हैं। हम एक काम करते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे अभी फ़िलहाल इस CSS को कमेंट कर लेते हैं, सही है, इस CSS को हम कमेंट कर लेते हैं सिंपल। और एक सेकेंड, मैं इसको पहले एक सेकेंड इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ और इस CSS को मैं कमेंट कर लेता हूँ ताकि फिर मेरी Internal CSS रिप्रेजेंट हो।
और फिर मैं एक और पैराग्राफ का टैग ले लेता हूँ फ़िलहाल अभी, ताकि मेरी Inurnal CSS भी दिखे। और मैं इसमें दोबारा लिख लेता हूँ लॉरम टेन, सही है। अब देखिएगा मेरी CSS दिखेगी, क्योंकि मैंने Inurnal CSS बंद कर, Inline CSS बंद कर दी और अब एक और पैराग्राफ का टैग ले लिया और Inurnal CSS दिखा दी। तो अब देखिएगा मेरी CSS शो होगी। देखिए ये हो गई, इसने हमारे को कलर दे दिए और ये हमारी Inurnal CSS शो हो गई है, ठीक है। अब इसी के साथ हम बात कर लेते हैं External CSS के बारे में। External CSS के लिए मैं पहले एक न्यू फाइल बना लेता हूँ, जिसका नाम रखूँगा मैं, हम ट्यूट सिक्स पे हैं तो ट्यूट सिक्स ही रख लेते हैं, इसका नाम भी tut six dot C S S, और ये हमारी CSS की एक फ़ाइल बन गई, ठीक है। अब यहाँ पे मैं किस तरह इसको अटैच करूँ, इस CSS की फ़ाइल को अपने HTML की फ़ाइल से किस तरह अटैच करूँ, तो मैं यहाँ एक लिंक लिखूँगा सिंपल। तो इसने मुझे देखें सजेशन दे दी और मैं लिंक CSS वाली लिंक को ओपन करूँगा। और ये जो style dot C S S है ना, इधर मैं वो फाइल वो नाम लिखूँगा जिसकी नाम से मैंने एक नई फाइल बनाई है वी एस कोड के अंदर। ये देखें आप ट्यूट सिक्स के नाम से बनाई है ना, तो मैं इधर जो style dot C S S है ना, इधर मैं लिख दूँगा tut six dot C S S. ये देखें इसने मुझे बता दिया बस, और ये हमारी लिंक से इस CSS की ये वाली फाइल से हमारी लिंक हो गई है, ठीक है। अब मैं इधर जो भी CSS लगाऊंगा वो मेरी HTML की इस फाइल पे, इस HTML की फाइल पे शो होगी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसको भी हम हटा देते हैं, वरना हमारी inter External CSS show नहीं होगी, तो हम इसको भी कमेंट कर लेते हैं एक सेकेंड, वरना हमारी ये भी CSS शो नहीं होगी, सही है। और इधर हम एक और पैराग्राफ ले लेते हैं, इस सेकेंड इसको बंद कर लेते हैं, इस CSS को बंद करते हैं और इस पैराग्राफ को ऐसे ही रहने देते हैं। एक और पैराग्राफ ले लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, छोड़ें, मैंने सिंपल एक और पैराग्राफ लिया और इसमें लॉरम टेन कर लिया, ठीक है। और इधर अब External CSS के बारे में बात करते हैं। मैं यहाँ सिंपल पी लिखूँगा और इस एक सेकेंड सिंपल पी लिखूँगा और इसके अंदर मैं दे देता हूँ कलर, कलर फॉर एग्जांपल के तौर पे कौन सा दें इस दफ़ा, इस दफ़ा दे देते हैं हम ग्रे, ठीक है। और बैकग्राउंड कलर दे देते हैं इस दफ़ा हम, बैकग्राउंड कलर दे देते हैं हम डार्क, नहीं डार्क ग्रीन। और इसको आप ब्राउज़र पे देखते हैं अपने, तो ये देखिए इसने हमारे को बैकग्राउंड कलर डार्क ग्रीन दे दिया और टेक्स्ट जो था हमारा ग्रे करके दे दिया। ऐसा क्या कैसा करा इसने, हमने तो CSS की अलग एक फाइल बनाई और उसमें CSS ऐड करी, लेकिन CSS की इस फाइल को हमने लिंक के अंदर एच रेफ के अंदर tut six dot C S S के नाम से अटैच कर दिया। और इसके अंदर जब भी हमने जो भी अलग से CSS की फाइल में जो भी हमने टेक्स्ट CSS ऐड करी वो हमारी CSS इधर ऐड हुई, सही है, इस लिंक के अंदर ऐड हो गई, इस HTML की इस फाइल के अंदर शो होने लगी, ठीक है। आ, ये तीनों CSS थी, Inline, Internal और External CSS। मुझे उम्मीद है आपको ये तीनों CSS समझ आ गई होंगी। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में CSS को मज़ीद आगे लेके चलेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।